Hey guys, welcome back. भगवान श्री कृष्ण को भोग में तो वैसे बहुत सी चीज़ें लगाई जाती है, जिसमें माखन मिश्री, मोहन भोग, श्रीखंड, धनिया पंजीरी और मालपुए जैसे कई चीज़ें शामिल है। वहीं बहुत सारे लोग मखाने की खीर भी बनाते हैं, तो मैंने आज मखाने की खीर भी भगवान के लिए बनाया है। चलिए इसको कैसे बनाते हैं हम देखते हैं। यहाँ पर मैंने मखाना ले लिया है, लगभग 100 ग्राम है, और कुछ ड्राई फ्रूट्स लिया है, चीनी लिया है और लिया है मैंने 1 लीटर दूध। इस खीर को बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में मैंने 1 टेबल स्पून घी गरम किया और इसमें फिर मैंने डाल दिया सारे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स मैंने पहले ही काट लिया था और उसके बाद मैं इसे हल्का सुनहरा क्रिस्पी होने तक इसको भून लेती हूँ और फिर हम इसे अलग प्लेट में निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देंगे। बहुत अच्छे से ये क्रिस्पी हो दिख रहा है, भुन भी चुका है काफ़ी अच्छा। फिर मैंने मखाना लिया है और मखाना को हम जो है उसी कढ़ाई में थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, हल्का क्रिस्पी होने तक हमें इसे अच्छे से भून लेना है। आंच को धीमा रखेंगे वरना मखाना हमारा जल जाएगा। तो मखाना यहाँ पर हल्का हल्का लाल होने लग गया था, तो मैंने इसको निकाल लिया और इसको रख दिया ठंडे होने के लिए, क्योंकि ठंडा होने पर ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगा। फिर मैंने यहाँ पर दूध चढ़ाया है चूल्हे पर और दूध को हम यहाँ पर थोड़ा सा गाढ़ा करते हैं। तब तक देखिए हमारा मखाना ठंडा हो गया, मैंने इसको पीस लिया और इधर दूध हमारा अच्छे से गाढ़ा हो रहा है। इसमें हम यहाँ पर केसर के 5-6 धागे मैंने मिला दिया है और उसके बाद हम इसको अच्छे से खौलने देते हैं। मध्यम से तेज आंच पे आप लगातार चलाते हुए दूध को खौलाएं। और फिर हम यहाँ पे इलायची के दाने, मैंने 5-6 इलायची के दाने निकाल कर रखा था, सबको इसमें डाल दिया। इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी। और अब हम यहाँ पर मखाना का जो पाउडर मैंने बनाया था उसको डाल दिया है इसमें। ध्यान रहे आंच आपका बिल्कुल धीमा होना चाहिए, वरना ये खीर बहुत जल्दी जल जाता है। दूध को मखानों के साथ मिलाकर धीमी आंच पर उबालेंगे और इसे पकाएंगे। इस दौरान दूध थोड़ी मात्रा में कम भी हो जाएगी, गाढ़ी भी हो जाएगी। तो इसमें अब हम इस कटे हुए काजू, बादाम, किशमिश, जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद है डाल दीजिए। इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं या इलायची का दाना भी आप डाल सकते हैं। तो मैंने इस सबको अच्छे से मिलाते हुए देखिए धीरे धीरे चलाते हुए पका रही हूँ। यदि आप केसर का उपयोग कर रहे हैं तो इसे थोड़े से गर्म दूध में घोलकर भी आप डाल सकते हैं।
तो इस तरह से देखिए हमारा खीर मध्यम आंच पर अच्छे से गाढ़ा हो रहा है और काफ़ी अच्छा दिख रहा है और खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। अब हमारा मखाना और ड्राई फ्रूट्स थोड़ा सा पक चुका है, तो अब हम इसी स्टेज पर चीनी मिला देंगे। मैं चीनी की वीडियो को शूट नहीं कर पाई, लेकिन आप इसी स्टेज पर चीनी मिला लीजिए और अच्छे से मिलाएंगे। चीनी पूरी तरह घुल जाएगा तब तक हमको इसके पकाना है। खीर को पाँच दस मिनट और पकाने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे, क्योंकि हमारा मखाना का खीर बनकर तैयार हो चुका होगा। तो हमारा मखाना का खीर बनकर तैयार हो चुका है दोस्तों। बांके बिहारी जी का भोग मैंने तैयार कर लिया है और अब पूजा की तैयारी करनी है। आपको मेरे चैनल पर लड्डू गोपाल के लिए और भी भोग की रेसिपी दिख जाएगी। ये बहुत ही पौष्टिक भी होता है। अगर आपने कोई भी व्रत रखा है और झटपट से आपको बनाना है, जोरों की भूख लगी है, तो मखाना का खीर सबसे बेस्ट ऑप्शन है। और आप लोगों को कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं।